बादल कभी अपने आप नहीं आए लेकिन धर्ती की सन्निस्थ आद्रता ब्रक्षों की आद्रता उन बादलों को उपर होते हुए भी नीचे लाने के लिए मजबूर करके ले आई आपका यहां आना भी कुछ ऐसा ही है कोई पुरानी इच्छा आपको यहां कठा प्रांगण में ले आई यह इच्छा अनन्त कालों की दबी हुई है निश्चा यह आपका भाव है क्योंकि बिना मन के किये तो आप यहां आने हो सकते अखंड मंडलाकारम व्याप्तम येन चराचरम तक्पदम दर्शितम येन तश्मै श्री गुरुवे नमा अखंड मंडलाकारम जो हमारा जीवन एक मंडल में घूम रहा है गोल चक्र हम पैदा हुए बड़े हुए प्राड हुए और मर गए हैं और फिर उस गोले में अगला जनम हुआ फिर कोई पसुयोनी में गए कोई अन्योनी में गए और फिर उस गोल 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 चक्र पे घूमते रहे घूमते रहे यही हमारे जीवन में है कि नित्य दन दिन निकला हम अपने भंडार में लग गए अपनी चालाकी में लग गए अपने बैभब को जुटाने में लग गए अपने नित्य कर्म में लग गए तो एक गोल चक्र पर हम परदी पर घूम रहे हैं अखंड जो मंडला का देखिए तो उस मंडल के कोनों पर हम गूम रहे हैं और इस गदर घूम रहे हैं कि अंदर आने की इच्छा नहीं हो रही है- लेकिन जो ब्यास हैं उस मंडल के बीच में से जो रेखा गई है वो ब्यास है तो मंडल पर she रहें लेकिन वहां से आपको इखटा करके अंदर लियाव है और अंदर के नेत्र खोल दे वो व्यास है वो गुरू है कितना भंडारण हो कितने वस्त्र हो कितना चखा जाए कितना तरह के व्यंजन खाये जाए कोई अंत है क्या कितना रूप को देखा जाए कितना जिभ्या को सुख दिया जाए कितना नेत्रों को सुख दिया जाए कितना बैभब को जुटाया जाए एक बाहान दो बाहान अनेक बाहान एक घर दो घर अनेक घर और एक संगनी, दो संगनी, अनेक संगनियों की इच्छा, एक मित्र, दो मित्र, अनेक, आवरण है, एक भंडारण की जो अनन्त इच्छा है, और यही परलोप में है, यही परलोप में है, जो संपूर्ण धर्ती का स्वामी बन गया, जो संपूर्ण धर्ती के बैवब का अकेला भोगता बन गया, अब भी कहां उसका मनसानत हुआ, उसने कहा, मैं स्वर्ण को जीतूँगा, 99, यग्यकरने कर दिये उसने, अब मैं स्वर्ण को जीतूँगा, और यही हाल स्वर्ण में भी है, जो स्वर्ण का राजा है, इंदर, वो उसे भी कहां सुआता है स्वर्ग का राजे वो बैकुंध का राजा बनना चाहता है कुवेर जो देवताओं के कोश का स्वामी है जो के देवताओं के खजाने का मालिक है वो और धन चाहता है वो और वड़े खजाने का मालिक बनना चाहता है उर्वसी जो हमसे करोड़ों गुना सुन्दर है वो सरकी अपसराए नाकन्याए वो कभी लज्जित होती है कभी वो सोचती है कि मैं और सुन्दर होती क्या सुन्दर ताकि कोई सीमा है क्या बैभब का कोई अंत है क्या चाहतों कि कहीं कोई परिदी है कहीं नहीं कहीं नहीं इसकी परिदी, इसकी चावी इसका ढखकन सब आपके अंदर है तो जो मंडल के चारों तरफ भूम रहे हैं वहां से जो अंदर लिया है उग रही बिमल बिलोचन ही के मिटे ही पाप दुख भव रजनी के उग रही बिमल बिलोचन ही के और जो आपके ही के हिर्दय के नेत्र खोल दे उग रही बिमल बिलोचन ही के हिर्दय के जो नेत्रों को खोल दे हिर्दय के कपाट खोल दे मिटे ही पाप दुख भव रजनी के तो आपको फिर जो सामने नजर आएगा वो बड़ा सुन्दर है, बड़ा मेहनिय है बड़ा अंगी कार करनी लाइक है लिकिन ये बिनास रधा के समझ में नहीं आएगा हाँ ये सच है कि ईश्वर किसी मंदिर में रहता है कहीं तीर्थों में रहता है, गंगाजी में रहता है, हम सब में रहता है वेकुंठ में रहता होगा, देव प्रत्मा में रहता होगा पर सच बात ये वो वहाँ नहीं है ईश्वर सिर्फ आपके श्रधा और विश्वास में है आपके मानने से वो ईश्वत आपके अंदर है आपके श्रद्धा और विश्वास में है उगरही बेमल बिलोचन ही है कि जैसे ही आपका अपने गुरु के प्रती भागबची के प्रती श्रद्धा और विश्वास जागरत होता है नारेन सामने खड़े मिलते हैं ये कथा उप एक देश मर गया तो जीवन में कुछ बहुत ज्यादा करने को बचेगा ने है कि कुछ गती समझ में नहीं आएगी कि किस ओर चलें चतुराई तो बहुत इखटी हो जाएगी लिकिन चतुराई का अंत क्या है जीवन वही एक दिन सांत होना है जला फूक के एक लकड़ी की एक मचान पर रख दिया अगनी आपको रांध देगी और अगले दिन एक पोटली में राख बना के गंगाजी में बहादी जाएगे कथा उपदेश आत्मक है उपदेश ही सद्गती का प्रथम सोबान है उपदेश पिना उपदेश हमें कब से चाहिए जिस तरह मां के गर्व में आने के साथ आपको सांसों की जरूत है उसी तरह है इस प्रथम सांस के साथ ही आपको उपदेश चाहिए और जिस दिन तक सांस में सकते हैं इस को शमार सकते हैं कथा उपदेश आत्मक है ॉप एक विद्जार की आत्मात्या करने कि सोच रहा है उसे लग रहा है मिरे जीवन में पुछा रहा नहीं मुझे सब हे द्रश्टी से देखते हैं, मुझे कोई प्रेम नहीं करता, मुझे कोई आदर नहीं देता, ये इस देश के बहुत बड़े एक व्यक्ति जो आगे चल के बहुत बड़े पदपे हुए उनकी सची घटना है, मुझे कोई प्रेम नहीं करता, कोई मुझे अपने पास नहीं कर लेता हूं आत्मात्या कर लेता हूं अब विद्यारती हॉस्टल में रहता है रात्री में उसने सोचा कि और कोई जगे तो ठीक नहीं रहेगी कहीं कोई मुझे मर्गने से रोक न ले तो साम को जब 6-7 बजे तो वो चुके से प्रदानाचारेजी के कक्ष में चला गया हॉस्टल का विद्यारती उस विद्याले के प्रदानाचारेजी के कक्ष में चला गया कि यहां कोई नहीं आएगा अब वो वहां बैठा है अंदर और जहां के बाहर देख रहा है कि देखो यह थोड़ा अंधेरा हो जाए तो फिर मैं आत्मात्या करूँगा कहीं किसी ने देख लिया तो मुझे रोक न ले अब वो मरने का इंतिजार करता खुरसी पेड़ा इतने में वहां प्रदानाचारेजी के कक्ष में जो रैक लगी थी वहां एक पुष्टक उसने उठा ली के चलो टाइम पास नहीं हो रहा है पता नहीं सब लोग अंदर कब जाएंगे कम मैं आत्मात्या करूँ कुछ मैं पुष्टक पढ़ लेता हूँ जब टक टाइम पास कर लेता हूँ थोड़ा अंधेरा हो जाएगा तब मैं आत्मात्या करूँगा तो जैसे उसने पुष्टक उठाई गीता प्रेज गोरकपुर की पुष्टक थी जैसे प्रथम पढ़ना उसने पल्टा तो वहीं पहले ही लिखा था कि जो लोग आत्मात्या करके स्वर्ग में जाते हैं नर्क में जाते हैं वहां उनकी बड़ी निंदा होती है